नमस्कार। मित्रों, आज मेरे पास है उत्कृष्ट कवित्री श्रद्धा सुनील जी की प्रसिद्ध काव्य संग्रह हिमालय की कंदराओं में। इनमें से कुछ कविताओं का पाठ कर रही हूँ और पहली कविता पढ़ती हूँ, जिसका शीर्षक है सुरबहार। जब से उसने मुझे देखा है, सुरबहार की तरह झंकृत हूँ। मेरी श्वासों में एक साथ गूंज उठी है भैरवी, आसावरी, मालकोस, बागेश्वरी की रागदारियाँ। जब से उसने मुझे देखा है, सुरबहार की तरह झंकृत हूँ, मेरी श्वासों में एक साथ गूंज उठी है भैरवी, आसावरी, मालकोस, बागेश्वरी की रागदारियाँ। भीतर कसमसाती इन राग रागिनियों की लहरों में डूबती उतराती न जाने कितने जन्म व्यतीत कर चुकी हूँ। एक हुक सी उठती रहती अनवरत प्रतीक्षा की घड़ियाँ हैं कि बीतती नहीं। प्रेम में पड़ी हुई स्त्री की बहुत ही सुंदर व्यथा कथा को रच रही हैं श्रद्धा जी। और एक बार फिर पढ़ती हूँ कि भीतर कसमसाती इन राग रागिनियों की लहरों में डूबती उतराती न जाने कितने जन्म व्यतीत कर चुकी हूँ। एक हुक सी उठती रहती अनवरत प्रतीक्षा की घड़ियाँ हैं कि बीतती नहीं। तानपुरे, सुर बहार, स्वरमंडल, बांसुरी, सरोज संतूर के अंतहीन रहस्यमयी नाद में डूबी हुई कोई अति प्राचीन दारवी वीणा हूँ। कभी हंसती हूँ, कभी रोती हूँ, मेरी पीड़ा और खुशी के खनकने से कुछ स्वर जो मेरी देह से झरते बहते रहते हैं, लोग उन्हें कविताएँ कहकर पुकारने लगे हैं। कभी हंसती हूँ, कभी रोती हूँ, मेरी पीड़ा और खुशी के खनकने से कुछ स्वर जो मेरी देह से झरते बहते रहते हैं, लोग उन्हें कविताएँ कहकर पुकारने लगे हैं। दूसरी कविता का शीर्षक है ब्रांड। हम जब भी मिले तो मेरे कपड़ों का ब्रांड, चप्पलों की मैचिंग और उसकी कीमत में उलझे रहे। ये व्यंग्यात्मक कविता। हम जब भी मिले तुम मेरे कपड़ों का ब्रांड, चप्पलों की मैचिंग और उसकी कीमत में उलझे रहे। मेरे आसपास के साजो सामान को निरखने परखने में व्यस्त रहे। मुलाकातें ताउम्र हमारी होती रही। मुलाकातें ताउम्र हमारी होती रही, बातों का दौर भी खूब चला, पर आज तक मेरे दोस्त हम अभी तक मिल ना सके। <laughs> पर आज तक मेरे दोस्त हम अभी तक मिल ना सके, दोस्ती हमारी ब्रांडेड हो ना सकी। दोस्ती हमारी ब्रांडेड हो ना सकी।
और तीसरी कविता है, उस स्त्री का संग। जो स्त्री संसार के तमाम आकर्षणों से और झुमके, चूड़ियों, सौंदर्य प्रसाधन से मुक्त है, जो चलचित्र और चाट खिलाने की तुमसे इच्छा नहीं रखती। जो स्त्री संसार के तमाम आकर्षणों से और झुमके, चूड़ियों, सौंदर्य प्रसाधन से मुक्त है, जो चलचित्र और चाट खिलाने की तुमसे इच्छा नहीं रखती, जिसे शॉपिंग मॉल आकर्षित नहीं करते, जिसे तुमसे दुनिया जहान की सैर का कोई लोभ नहीं, ऐसी स्त्री का प्रेम पाना इस संसार की सर्वोच्च उपलब्धियों में से एक दुर्लभ क्षण है और उसका संग पाना तलवार की धार पर चलने जैसा अनुभव है। और उसका संग पाना तलवार की धार पर चलने जैसा अनुभव है। एक और कविता, शून्य से इश्क है मुझे, शून्य से इश्क है मुझे, जैसे हिमालय की कंदराओं में रहते हैं तपस्वी, जैसे हिमालय की कंदराओं में रहते हैं तपस्वी, ऐसे ही जीवन जिया। कवित्री कह रही है आप, कवित्री के मन की था को आप समझिए कि वो क्या कहना चाह रही हैं कि शून्य से इश्क है मुझे, जैसे हिमालय की कंदराओं में रहते हैं तपस्वी, जैसे हिमालय की कंदराओं में रहते हैं तपस्वी, ऐसे ही जीवन जिया। घर की चार दुआरी में जैसे खाने की थाली में होती है चटनी, घर जैसे खाने की थाली में होती है चटनी, बस इतना ही चखा संसार। शून्य लिखती हूँ, शून्य पढ़ती हूँ, शून्य ओढ़ती बिछाती हूँ, शून्य में ही स्थिर रहती हूँ, शून्य मेरा वजूद, शून्य से इश्क है मुझे, शून्य मेरा वजूद, शून्य से इश्क है मुझे। ये एक बहुत ही असाधारण, बहुत ही गहरी कविता कवित्री की। बहुत पसंद करती हूँ इस कविता को मैं, पता नहीं जितनी बार श्रद्धा जी ने ये कविता शेयर की है फेसबुक पर, और उतनी ही बार मैंने ये कविता पढ़ी है उनकी मन ही मन। आज मुझे पाठ करने का सुअवसर मिल रहा है तो मैं इस कविता को आप सबके सामने रखना पसंद करूँगी। सभी आप एक बार फिर से देखें कि यह कविता कविता कितनी बड़ी कविता है। सत्य जस का तस रहा, सत्य जस का तस रहा। सुख भोग रहे लोगों ने काल्पनिक दुखों पर खूब जमकर कविताएं लिखी। सुख भोग रहे लोगों ने काल्पनिक दुखों पर खूब जमकर कविताएँ लिखी। दुख भोग रहे लोगों ने दुख भूलने के लिए सुख में डूबी कल्पनाओं की कविताएँ लिखी।
अंतर्द्वंद देखिए कविता का। ये बहुत ही द्वंद्वात्मक कविताएँ, मुझे इस तरह की कविताएँ बहुत मुतासिर करती हैं, बहुत प्रेरित करती हैं। और चूँकि मैं खुद भी रचती हूँ कविताएँ तो फिर मैं सोचती हूँ कि इस तरह की बातें मेरे अंदर चलती रहती हैं, लेकिन मैं लिख नहीं पाती हूँ। अपनी बात कहकर आपके सामने रखा मैंने अपने अंदर की बात को, लेकिन श्रद्धा जी ने इतनी सुंदरता से इसे हूबहू मेरे मन की बात को कैसे लिख दिया उन्होंने। देखिए कि सुख भोग रहे लोगों ने काल्पनिक दुखों पर खूब जमकर कविताएँ लिखी, दुख भोग रहे लोगों ने दुख भूलने के लिए सुख में डूबी कल्पनाओं की कविताएँ लिखी। ज़्यादा सराही गई, पढ़ी गई, दुखों पर लिखी गई कविताएँ। ज़्यादा सराही गई, पढ़ी गई, दुखों पर लिखी कविताएँ। सत्य अनकहा रह गया, झूठी कविताओं पर झूठी बहसें हुई। कविताओं का लोकार्पण महत्वपूर्ण जश्न जोरदार हुआ, जो ज़रूरी किसी काव्य संग्रह की सफलता के लिए वह सब हुआ। सत्य जस का तस, सत्य जस का तस।